गुड आफ्टरनून बच्चो आज हम थर्ड में जंप 5 स्टेप्स फारवड करेंगे तो इसमें हमें क्या करना है 5 5 स्टेप्स प्लस करने हैं जैसे यहां पे दिया है कि 100 है तो 100 में 5 प्लस किया है तो 105 लिखा हुआ है फिर उसमें 5 प्लस किया है तो 110 आता है तो ऐसे ही हमें आगे करना है तो हम अब यहां से करते हैं कि 110 में 5 पलस करेंगे तो कितना हो जाएगा 115 फिर इसमें 5 पलस करेंगे 120 फिर इसमें 120 में 5 पलस करते हैं तो 125, 125 में 5 प्लस करते हैं, 130, 130 में 135, हमें 5-5 स्टेप्स चलना है, फिर 135 में 140, 140 में 145, 145 में 150, फिर यहां आल्रेडी लिखा हूँ है, 155 तो इसमें 5 करेंगे, 155 में 5 प्लस करो, तो 60, 160 में 165, 155, ऐसे ही आगे, 165 में 5 प्लस करो, तो 170, 170 में 5 प्लस करो, तो 175, 175 में प्लस करेंगे, तो कितना हो जाएगा? 180, 180 में 5 प्लस करेंगे, 180, 5, फिर 185 में 5 प्लस करेंगे, तो 190, यहां पे 195, फिर इसमें क्या आजाएगा? 5 प्लस करने से 200, फिर यहां पे 205, तो 5 प्लस करो, 210, तो 5 प्लस करो, यहां पे 215, फिर 5 प्लस करो, 220, तो 5 प्लस किया है, 225, यहां पे 230, यहां पे 235, यहां पे 240 लिखा हुआ है, तो हम लिखेंगे, यहां पे 5 प्लस करके, 245, यहां पे 245 में 5 प्लस करो, तो 250, फिर यहां पे 5 प्लस करने हैं, तो क्या आजाएगा? 255, फिर यहां पे 255 में 5 प्लस करेंगे, 260, यहां पे 265, यहां पे 270, फिर 275, 280, फिर 285, 295, तो यहां आजाएगा 5 प्लस करके, 300, फिर इसमें प्लस करेंगे 5 तो 305, यहां पे 310 दिया है, यहां लिखेंगे 315, फिर 5 प्लस करो, 320, फिर 5 प्लस करो, 325, फिर 5 प्लस करो, तो आता है, 330, तो इसी तरह से, अगर हमें 5 स्टेप्स आगे आगे चलना होगा, तो हमें इन में 5 प्लस करने होती हैं, तो आज का इतना ही, थैंक्यू, झाल, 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